हेलो सुरेंट्स, आज मैं आपको थ्री वेस बताऊंगी, जिससे आप अपने फॉल अप कोशन की लेंद को इंक्रीज कर सकते हो और एक्जामिनर आपसे वाई, हाउ करके बार बार कोशन नहीं बूचेगा और आपको तंग नहीं करेंगे देखो वो बार-बार वाई जा फिर हाउ इसलिए कहते हैं विकोज वो अपके अंसर से सैटिसफाइड नहीं होते आपको वो एक्स्टेंड करने के लिए कहते हैं जा कुछ इस वेस से अंसर करो कि आपका रैलिवेट अंसर हो तो आज मैं वे बताऊंगी जैसे आप अंसर एक्स्टेंड करो आप अच्छे वेसे बोल पाओ और अच्छे स्कोर ले पाओ चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट मैथर इस कमपैरिजन जैसे कई बार उन्हेंने पूछा आता है कि आजकल क्या हो रहा है क्या ट्रेंड में है तब आप कमपैर कर सकते हो पास्ट में कि आजकल ये सब कुछ चल रहा है हावएवर ये पहले बहुत डिफरेंट था जहां फिर आप कमपैर कर सकते हो फ्यूचर में कि ये फ्यूचर में लगता है ये कंटिन्यू रहेगा because यह काफी popular thing है इस वे से don't worry, मैं आपको एक example देके बताती हूँ यह question मैंने QCard के follow up question में से ही लिया है difficult job वाले में से question is, which do young people prefer? boring jobs with higher pay or interesting jobs with lower pay तो यहाँ पर आप बोल सकते हो if I talk about bygone era जाफे in last decade ऐसे few decades ago ऐसे करके कुछ बोलो कि पहले क्या करते थे money related mostly देखते थे कि money अच्छी हो even though jobs boring है however, यह thinking उनकी change हो गई है, जाफे यह approach change हो गई है उनकी, अभी वो अपने passion को ही follow करना चाते है interesting things को ही करना चाते है तो यहाँ पर आप despite वाला लगा सकते हो कि despite low pay they prefer to do interesting jobs तो आपका even though वाला भी structure लग गया, despite वाला भी लग गया और आपका length भी increase हो गई अगर और increase करनी है length तो आप बोल सकते हो hope यह trend future में भी continue रहे because it is really good approach अभी मालो question है, how do young people today decide their jobs तो यहाँ पर आप क्या बोल सकते हो, today की बाद पहले कर दो like पहले वाले में जनरल ही पुछा था ना की कैसे चूस करते हैं तो यहाँ पर मैंशन किया है today तो यहाँ बोल दो आज कल लोग अपने passion के according चूस करते हैं, career जो उनको लगता है की वो interested है, वो सारा कुछ बोल दो और आगी line में एंड करने से पहले क्या बोल दो? unlike बाइग वाइग उनरा unlike few decades ago पहले क्या करते थी? where people mostly prefer to do job wherever they get more money मतलब आप मैं इसे फिग्जामपल दे रही हो आपको कैसे? extend करना है एक तो unlike वाला आगया like मतलब इसके जैसा अनलाइक मतलब पहले ऐसे नहीं होता था तो यह आपका न्यू वर्ड भी ऐसे आप यूज कर सकते हैं बिगस आई नो बहुत ही कम स्रेंट्स यूज करते हैं और आगे इसका भी आप ऐसे बोसे होप फ्यूचर में भी यह कंटिन्यू रहे और अप गर आप चाहते हो तो पहले today वाला बोलकर past वाला बोल दो कि कैसे करते थे में भी उनकी thinking थी जा फिर में भी approach change होती रहती है ऐसे करके जा फिर as time pass लिवकोष changes होती रहते हैं उस इस विर से बोलो कि आपका answer की length increase हो जाएगी second method is include any example example, दो टाइप की हो सकती है, जहां फिर किसी फेमल परसन की international, national level पर कोई दे दो, जहां फिर अपने personal experience के according दे दो कि मैं भी ऐसे करती हूँ, जैसे मुझे देख लो, ऐसे करके, for example, some people will lose their jobs because of technology, how to deal with it, तो पहले तो आप answer में बोल सकते हो कि सबको देखना चाहिए कौन सी field में काम करना है, उसके according side by side जब वो पढ़ रहे हैं, तो उनको knowledge लेनी चाहिए, new skills सीखनी चाहिए, ताँ जो बाद में काम आ सके, तो उसके बाद, for example, मैंने भी, अगर आपने यह नहीं बोलना, for example, तो सीधा ही बोलना शुरू कर दो, कि मैंने भी ऐसे ही किया, मेरा इस field में इंटरेस्ट है, जो भी आपका इंटरेस्ट है, आपने study की हो, उसके साथ, alongside that, मैंने एक course किया, जो मुझे बता है, कि फ्यूचर में काफी demand होएगी, तो इसकी वज़े से, बाखी को भी सब कुछ ऐसे ही करना जाए, जहां फिर आप बोल सकते हो, कि like मेरे grandfather जहां पर job करते हैं, तो youngsters उनको replace कर सकते थे, क्योंकि new technology, old people को नहीं यूज करने आती, that's why, मेरे grandfather ने side by side course करके, जाफी हम से knowledge लेकर, टेकनोलजी के बारे में, अपनी job को save कर लिया, just like him, बाकी सब को भी ऐसे करना चाहिए, चलो एक और example लेते हैं, do you think modern lifestyle encourages or discourages adults from playing games, तो इसमें तो आप starting में ये वो सकते हो, in my perspective, इसमें करता है, जाफी डिस्करेज करता है, तो आप करके गॉर्डिंगा है, mostly तो I believe, रियल में बिलीग की डिस्करेज करता है, सारे इतने busy हो गए हैं, इतना addictive हो गए हैं, social networking side से, जाफी गैजट से, कि वो गेम्स नहीं कहलते, तो इसके बाद, पॉइंट दो, तीन लाइस बोलने के बाद, अभी आपको आइडिया नहीं आ रहा, तो क्या करोगे, खुद की example ले लो, इसे करके, मैं भी, I have also become a prey of this, क्यों मुझे भी time नहीं मिलता, मैं भी इसकी prey बन चुकी हूँ, शिकार बन चुकी हूँ, कि इसकी वज़स से, मैंने भी, गेम्स के ली बंद कर दी हैं, हाँ, इसमें आप ये भी बोल सकते हो, कि, when I was a child, तब मैं खेलती थी, अभी बिल्कुल बंद कर दी, मतलब दोनों को ही combine करके भी बोल सकते हो आप, कि past comparison करके, और खुद की example देगे, और अगर अभी आप teenager ही हो, तो आप अगर अपने sibling की example देदो, तो वो भी चलेगा, next method में क्या करना है, कि आप एक सी जादा points को include करने की कोशिश करो, for example, अगर question है, कि how can we encourage children to help others, तो इसमें पहले एक वे बता दो, कि हम खुद करेंगे, तो भी बच्चे वो follow करेंगे, like बच्चे imitate करते हैं, न, copy करते हैं elders को, अगर हम खुद चीजें करेंगे, तो बच्चों को easily वो सिखा सकते हैं, because वो हमें copy करेंगे, another way to encourage them is, मतलब second point लिखके, कौँसा point है, कौँसा way है, उनको encourage करने के लिए, कि अगर कोई भी वो अच्छा काम करते हैं, उनको praise कर दो, वो happy feel करेंगे, तो वो काम continue करेंगे, इस वे से, एक से ज़्यादा point include करके, length को easily increase किया जा सकता है, जैसे कि एक और question है, how do students help each other, तो इसमें बोल सकते हैं, एक दूसरे की assignment में help करके, जहां फिर उनको कुछ borrow करना, अगर भूल गे हैं, उनको lend करके, जहां फिर अगर वोर same route से आते हैं, तो car pulling, bike pulling, एक में comparison कर दिया, एक में points include कर दिये, फिर उसके बाद कोई hybrid method, मतलब एक में example भी दे दी, comparison भी कर लिया, different different way से ऐसे कर लिया, तो अगर आप दो बार example दे रहे हो, वो भी चलेगा, मतलब आपके 8 questions हैं, तो एक ही type के question का answer देना, एक ही way से answer देना, यूज के बाद hybrid कर के use करोगे, तो आपकी length भी increase होएगी, confidently bowl भी पाओगे, और आपका content relevant भी रहेगा, ok friends, thanks for watching,